Good morning all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हमारी कक्षा में हमारे पाठ विचारक, विश्वास और इमारतें, उसको आज के हमारे हेडिंग स्तूप क्यों बनाए जाते हैं उससे प्रारंभ कर रहे हैं। अब तक इस पाठ में हमने करीबन करीबन 1200 सालों के अंदर जो विचारक पैदा हुए, जो धर्म यहाँ अस्तित्व में आए, जो राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक गतिविधियाँ जो ही उन सभी के बारे में जाना, जैन धर्म और बौद्ध धर्म के प्रवर्तकों के बारे में जाना। और अब हम जो यहाँ बात कर रहे हैं वो बौद्ध धर्म से संबंधित जो है बात कर रहे हैं। और बौद्ध धर्म के अंदर एक पवित्र जो स्थल होता था जिसे हम स्तूप कहते थे, उसके बारे में यहाँ हम बात कर रहे हैं। तो हमारा यहाँ पर टाइटल जो आया है, पॉइंट्स जो आ रहा है, वो है कि स्तूप जो है वो क्यों बनाए जाते थे, क्या रीजंस था। महात्मा बुद्ध के मरने के बाद हम ये नहीं कह सकते कि स्तूप पहले नहीं बनाए जाते थे, ज़रूर जो है पहले स्तूप बनाए जाते होंगे, लेकिन बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार से जो है ये स्तूप उनसे जुड़ गए। उसके बाद से जो है इनका बहुत ज़्यादा क्या हुआ, विकास हुआ। और इन स्तूपों में क्या था, इन स्तूपों के अंदर महात्मा बुद्ध के मरने के बाद उसकी अस्थियाँ और उसने जो जो सामान जो प्रयुक्त किया था उसके अंशों को जो है भिन्न भिन्न स्थानों पर रखा गया था और वो पूजा के स्थल बन गए, ताकि हर एक क्षेत्र में रहने वाले लोग जो बौद्ध धर्म में आस्था दर्शाते हैं वो इन पवित्र जो स्थान है उनकी जो है क्या करे, यात्रा करे। तो उसी से संबंधित था। ये देखिए, इसमें कुछ अवशेष थे, उसकी अस्थियां, उसके द्वारा प्रयुक्त सामान जो है वो गाड़ दिया गया था और इन्हीं टीलों को हम क्या कहते हैं, स्तूप कहते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि ये परंपरा बुद्ध से पहले भी रही होगी, लेकिन ये चूंकि किससे जुड़ गई थी, बौद्ध धर्म से, इसलिए इन अवशेषों को जो महात्मा बुद्ध ने यूटिलाइज किए थे वो बुद्ध और बौद्ध धर्म के क्या हो गए, प्रतीक बन गए। और इन स्तूपों को भी जो है उनका क्या मान लिया गया, प्रतीक। हमारे पास एक बौद्ध ग्रंथ है अशोकावदान। इसके अनुसार जो अशोक, क्योंकि जो कलिंग का युद्ध लड़ा था अशोक ने और उससे बहुत दुखी होकर के उसके रक्तपात को देख करके अशोक ने जो है ता उम्र जो है तलवार उठाना क्या कर दिया, बंद कर दिया था, प्रण ले लिया था और उसने बौद्ध धर्म को क्या कर लिया था, अपना लिया था। तो जो बौद्ध ने जो बुद्ध के जो अवशेष थे उनके अवशेषों को जो है हर हिस्से को जो है महत्वपूर्ण शहरों में क्या कर दिया, बांट दिया और उनके ऊपर जो है क्या बनाने का आदेश दिया था, स्तूप। और ईसा पूर्व जो दूसरी शताब्दी है उसके अंदर जो स्तूप बने, भरहुत का स्तूप, सांची का स्तूप और सारनाथ जैसी जगहों पर जो है क्या बनाए गए थे, स्तूप बनाए गए थे। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट यहाँ पर स्टार्ट होता है वो आ जाता है कि स्तूप जो है वो कैसे बनाए जाते थे। अब जाहिर सी बात है उस समय में किसान और मजदूरों के पास तो बनाने के लिए पैसा नहीं था इन भारी भरमक भरकम इमारतों को, तो या तो राजाओं ने दान दिया होगा या फिर जो व्यक्ति शिल्प का काम करते थे, शिल्प का मतलब जैसे बढ़ई का काम करते थे, लुहार का काम करते थे, सोने का काम करते थे, जो व्यापार करते थे, या फिर उन लोगों ने जो है दान दिया होगा और इन स्तूपों का क्या करवाया होगा, निर्माण करवाया होगा। या फिर कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने अपनी संपूर्ण जो संपत्ति थी वो बौद्ध धर्म को क्या कर दी थी, दान कर दी थी। तो ये सारी चीज़ें हमें उन इमारतों के ऊपर जो अभिलेख मिले हैं उसके अंदर जो दान देने वालों की जो सूची है उनसे जो है क्या है पता लगता है। ये देखिए स्तूप की जो वेदिकाएं हैं उसके जो स्तंभ हैं उनके ऊपर जो अभिलेख लिखे गए थे सजाने के लिए, उनसे हमें दान देने वाले को क्या है पता लगता है। देखो कि कुछ दान राजाओं द्वारा दिए गए होंगे इसको बनाने के लिए, क्योंकि किसान और मजदूर की हिम्मत नहीं थी कि वो इनका क्या कर सके, निर्माण कर सके। कुछ दान जो है इन्होंने किसने दिए होंगे, राजाओं के साथ साथ शिल्पकारों ने दिए होंगे या फिर व्यापारियों की श्रेणियों ने दिए होंगे। श्रेणी तो कैसे बनती थी थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जैसे कि स्वर्णकार थे जो सोने का काम करते थे, तो सभी सोने का काम करने वाले व्यक्ति एकजुट हो जाते थे और अपने आप को जो है क्या कर लेते थे, किसी एक संस्था के क्या कर लेते थे, अधीन कर लेते थे, एक श्रेणी बना लेते थे। श्रेणी को जो है गिल्ड भी कहा जाता था, समूह जिसे हम कहते हैं। उदाहरण के लिए सांची के जो तोरण द्वार का जो हिस्सा है वो हमें पता लगता है कि हाथी की दांत का काम करने वाले एक शिल्पकार ने क्या है बनवाया था अपने दान से। उसके अलावा हमें सैकड़ों महिलाओं और पुरुषों के दान के अभिलेखों में भी क्या है नाम का पता लगता है। और कई बार जो है उसके अंदर उसके गांव का नाम या उसके शहर का नाम भी लिखा होता था, उसका पेशा भी लिखा होता था, उसके रिश्तेदारों के नाम भी उसमें लिखे होते थे। और इन इमारतों को बनाने में भिक्षुओं और भिक्षुनियों ने भी क्या दिया था, दान दिया था। वो मैंने अभी आपको बताया कि जो बौद्ध धर्म को अपनाते थे, बौद्ध संघ में शामिल हो जाते थे, वो अपनी सारी संपत्ति किसको दान कर देते थे, बौद्ध धर्म के अंदर जो है दान कर देते थे। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन आता है वो आता है स्तूप की जो संरचना है वो कैसी होती थी। तो जाहिर सी बात है जब ये पार्ट स्टार्ट हुआ था तब भी मैंने आपको बहुत डिटेलली जो है स्तूप के बारे में बताया था कि स्तूप का अर्थ जो संस्कृत में क्या होता है, टीला होता है, और ये एक अर्ध गोलाकार होता है या अंडाकार होता है। मिट्टी के टीले से हुआ था सबसे पहले, और उस अंडाकार जो स्थान है उसको क्या बोला जाता है, अंड बोला गया था। और धीरे धीरे इसकी संरचना क्या हो गई, जटिल हो गई और कई चकोर और गोल आकार का संतुलन भी क्या है, बन गया। और वो जो अंड होता था उसके ऊपर जो है क्या होती थी, एक हर्मिका होती थी। मैंने आपको बिल्कुल स्ट्रिक्टली जो है ये चीज़ बताई भी थी। वैसे मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको ड्रा करके बता देता हूँ। ये देखिए, ये बन गया अंडाकार। यहाँ निकलती थी ऊपर एक चकोर सी ऐसे, और इसी के ऊपर एक मस्तूल निकलता था ऐसे ऐसे। ये देखिए आप, तो ये छज्जे जैसा जो ढांचा होता था, इस इसके नीचे वाला जो ये जगह होती थी इसको देवताओं का क्या माना जाता था, घर। और इस हर्मिका से, ये जो बाहर वाली है, इससे एक मस्तूल निकलता था। ये ये जो मैं एरो लगा रहा हूँ, ये इसको येष्टि कहते थे, जिसके ऊपर क्या लगी होती थी, कोई झंडा लगा होता था या कोई छतरी क्या होती थी, लगी होती थी। ये भी मैंने आपको बताया था। आप नीचे भी हमारे पास ये आ जाएगा कि चारों ओर वेदिका होती थी, जो अंडकार जो बनाया जाता था उसके चारों ओर रेलिंग लगी होती थी, ताकि जो पवित्र स्थल है उसको सामान्य दुनिया से क्या कर दें, अलग कर दें। चार दीवारी निकाल दी गई थी। उसके अलावा यहाँ सांची और भरहुत के जो हमारे स्तूप हैं वो बिना अलंकरण के थे, यानी कि उनके ऊपर कोई जो है मूर्तियाँ नहीं बनाई गई थी, उनके पत्थरों को जो है गढ़ा नहीं गया था। इसके सिवाय जो है अलंकरण के सिवाय उसमें पत्थर की वेदिकाएं थी और तोरण द्वार थे। ये पत्थर की वेदिकाएं किसी बांस के या काठ के घेरे के समान होती थी और चारों दिशाओं में, ये मैंने उस आपको जब पाठ स्टार्ट हुआ था तो पश्चिम, पूर्व, उत्तर और दक्षिण चारों दिशाओं से जो इस स्तूप में आने वालों के लिए जो है तोरण द्वार का मतलब होता था प्रवेश द्वार बने होते थे। और उपासक जो है वो पूर्वी तोरण द्वार से प्रवेश करके टीले के दाईं तरफ जाते हुए दक्षिणावर्त क्या करते थे, परिक्रमा करते थे। वो जो वेदिका होती थी वहां पर प्रदक्षिणा पथ बना होता था, उस प्रदक्षिणा पथ की क्या करते थे, वो परिक्रमा करते थे और वो लगता था कि आकाश में सूर्य के पथ का क्या कर रहे हैं, अनुसरण कर रहे हैं। स्तूप के जो टीले होते थे उनके ऊपर अलंकरण और नक्काशी भी की जाने लगी। अमरावती और पेशावर में शाहजी की ढेरी में स्तूपों में ताक और मूर्तियां उत्कीर्ण करने की कला के भी हमें क्या मिले हैं, उदाहरण मिले हैं। ये देखिए यहाँ ये स्तूप दिखाया भी गया है आपको, ये देख लीजिए, ये तोरण द्वार है इनके, ये मध्य का भाग है इसका, और ये जो आप देख रहे हो ये प्रदक्षिणा पथ था इसका। ये देखिए यहाँ पर जो है वो घूम सकता था। और इसके अलावा दूसरे में भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए ये इसका तोरण द्वार है, ये भी इसका क्या है, तोरण द्वार है। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये मस्तूल था, ये जो आपको दिखाई दे रही है ये हर्मिका होती थी, ये छज्जा जो आपको दिखाई देता था। और ये जो खुद है ये क्या है, अंडाकार है, अंड भी कह देते थे इसको, इसके अंदर होता था। बाहर को ये जो आपको दिखाई दे रही है ये नीचे वाली, ये, ये देखिए, ये वेदिका थी। ये स्तूप की क्या है, संरचना थी, जो इस बाहरी दुनिया से इसको क्या कर देती थी, अलग कर देती थी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट आता है कि ये जो स्तूपों की जो खोज है वो कब हुई, कैसे हुई। तो यहाँ दो स्तूप हैं हमारे पास, अमरावती का और सांची का। इन दोनों की यहाँ तुलना भी की गई है, बताया भी गया है कि अमरावती का स्तूप कैसा था और सांची का स्तूप जो है कैसा था। सांची का जो स्तूप है वो 1818 के आसपास खोज लिया गया था, जबकि हमें अमरावती की का जो स्तूप है वो अठारह के आसपास आंध्र प्रदेश का जो कमिश्नर है उसने सफलता पाई थी अमरावती के स्तूप के बारे में जानने की। अब दोनों की नियति यानी कि उनकी जो स्थिति है वो कैसी रही, दोनों का विकास कैसे हुआ, तो अगर दोनों का हम कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ हमें पता लगेगा कि अमरावती का स्तूप जो है बिना देखभाल के बिल्कुल क्या हो गया था, जीर्ण शीर्ण हालात में चला गया था, बिल्कुल ख़त्म होने के कगार पे था। उसके पत्थर तक को, उसकी मूर्तियां तक को, उसके तोरण द्वार तक को विदेशी लोग उठा करके जो है अपने घरों में लंदन, पेरिस तक ले गए थे लोग। जबकि उसके कंपैरिजन में सांची का जैसे ही ये पार्ट स्टार्ट हुआ था तो हमने बेगम के बारे में पढ़ा था, शाहजहाँ बेगम और सुल्तान जहाँ बेगम के बारे में, जिन्होंने जो है सांची के स्तूप को बचाने के लिए पूरा भरसक प्रयत्न किया और उसकी प्रतिकृतियाँ जो है राजाओं को दे दी, जबकि वास्तविक जो उनकी के तोरण द्वार थे वो अपने स्थान पर खड़े रहे। उन्होंने एक राजकोष भी अलग से बनाया जो सांची के स्तूप का संरक्षण करता था, उसके ऊपर पैसा लगाया, वहाँ पर बाग जो है लगवाए, पार्कों का निर्माण करवाया, तो हर प्रकार की उसकी जो टूट फूट थी उसकी मुरम्मत करवाई। तो इस कारण जो है सांची का स्तूप जो अपने स्थान के ऊपर आज भी उसकी भव्यता कायम है, जबकि अमरावती की बिल्कुल भी नहीं है, वो बिल्कुल नष्ट हो चुका है। हालांकि माना यह जाता है कि अमरावती का जो स्तूप है वो बौद्धों के स्तूपों में सबसे बड़ा और विशालकाय था, बट बिना किसी पहचान के, बिना किसी संरक्षण के वो आज बिल्कुल क्या हो चुका है, समाप्ति की ओर जा चुका है। तो यहाँ हम ये देखने का जो है प्रयत्न करेंगे। तो ये देखिए कि हमने हर स्तूप का एक अपना इतिहास होता है और कुछ इतिहास हमें बताते हैं कि ये कैसे बने हैं, साथ साथ इनकी खोज का भी एक क्या होता है, इतिहास होता है, उसके ऊपर हम नज़र डाल रहे हैं। तो सत्रह सौ छियानवे में एक स्थानीय राजा को जो मंदिर बनवाना चाहते थे, अचानक अमरावती के स्तूप के उनको क्या मिले, अवशेष मिले और उसने इसके पत्थरों का इस्तेमाल करने का क्या किया, निश्चय किया। उन्हें लगा कि इस छोटी सी पहाड़ी में संभवतः कोई क्या छिपा हुआ होगा, खजाना। लेकिन कुछ ही वर्षों बाद कोलिन मैकेंजी, इसको श्रेय जाता है इसको लेके आने का, कोलिन्स मैकेंजी नामक एक अंग्रेज अधिकारी इस इलाके से गुजरे। हालांकि उसने यहाँ पर कई मूर्तियां मिली, उसका विस्तृत चित्रांकन भी किया, लेकिन उसकी रिपोर्ट कभी भी आज तक छपी नहीं। उसके बाद जो अठारह सौ चौवन में आंध्र प्रदेश के कमिश्नर एलियट, इसका नाम क्या था कमिश्नर का? इलियट। उन्होंने यहाँ पर कई मूर्तियाँ और उत्कीर्ण जो पत्थर थे उनको जमा किया और वो अपने साथ कहाँ पर ले गए, मद्रास ले गए और इनके नाम पर उनको जो है एलियट संगमरमर के नाम से क्या है जाना जाता है। उसने यहाँ पर पश्चिमी जो तोरण द्वार जो गिर गया था उसको भी खोज पाने में क्या हासिल कर ली थी, सफलता जो है हासिल कर ली थी। और उसके बाद जो है वो इस निष्कर्ष पे पहुँचा था, ये देखिए कि अमरावती का जो स्तूप है बौद्धों का सबसे विशाल और क्या था, शानदार स्तूप था। लेकिन 1850 के दशक में अमरावती के उत्कीर्ण पत्थर अलग अलग जगह पर क्या किए गए, ले जाए गए। ये मैंने आपको अभी बताया, कुछ पत्थर एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल पहुँचे, कुछ मद्रास के इंडिया ऑफिस में पूछे, कुछ लंदन चले गए और कई अंग्रेज अधिकारियों के बागों में जो है अमरावती की मूर्तियां पाना कोई असामान्य बात नहीं थी। वस्तुतः इस इलाके का हर नया अधिकारी यह कहकर कुछ मूर्तियां उठा ले जाता कि उसके पहले के अधिकारी ने भी क्या है ऐसा किया है। ये देखिए बहुत भव्य था, ये आपके सामने भी दिखाई दे रहा है ये। तो ऐसा करने से क्या हुआ, इसकी जो भव्यता थी वो क्या होगी, नष्ट होगी। और कोल ने कहा भी है, पुरातत्ववेत्ता एच एच कोल ने कहा है कि उन मुट्ठी भर लोगों में एक थे जो अलग सोचते थे। उन्होंने लिखा कि इस देश की प्राचीन कलाकृतियों की लूट होने देना मुझे क्या लगता है आत्मघाती और असमर्थनीय। उसने कहा है, ये यहाँ पर देखिए, वे मानते थे कि संग्रहालयों में मूर्तियों की प्लास्टर प्रतिकृतियां रखी जानी चाहिए, जबकि असली जो कृति है वो खोज की कहाँ पर होनी चाहिए, जगह पर होनी चाहिए। और इसमें सफलता हासिल करने वाली महिला कौन थी, मैंने बार बार जो है चर्चा की है आपके सामने, वो थी सुल्तान जहां बेगम और शाहजहां बेगम, जिसकी वजह से सांची का स्तूप क्या हो गया था, बच गया था। तो दुर्भाग्य से कोल अधिकारियों को अमरावती के इस बात के लिए राजी नहीं कर पाए, लेकिन खोज की जगह पर ही संरक्षण की बात सांची के लिए क्या कर लिया गया था, मान लिया गया था। ये पाठ जैसे ही हमारा स्टार्ट हुआ था उसका फर्स्ट हेडिंग ही सांची का स्तूप था। तो सांची का स्तूप क्यों बचा, अमरावती का स्तूप क्यों नष्ट हो गया, ये कई बार प्रश्न आ जाता है। तो आप इसके अंदर ये सारी चीजें क्या करेंगे, लिखेंगे, जो अब तक हम डिटेलली क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। ये देखिए कि शायद अमरावती की खोज थोड़ी पहले हो गई थी, तब तक विद्वान इस महत्व को नहीं समझते थे कि किसी पुरातात्विक अवशेष को उठाकर ले जाने की बजाय खोज की जगह पर ही उसे संरक्षित करना क्या है, महत्वपूर्ण है। जबकि सांची की खोज कब हुई, 1818 में, और इसके तीन तोरण द्वार तब तक क्या थे, खड़े थे। चौथा वहीं पर गिरा हुआ था और टीला भी अच्छी हालत में था। तब भी यह सुझाव आया कि तोरण द्वारों को कहाँ ले जाया जाए, पेरिस या लंदन। अंततः कई कारणों से सांची का स्तूप वहीं बना रहा और आज भी बना हुआ है। जबकि अमरावती का महाचैत्य अब सिर्फ एक छोटा सा टीला है जिसका सारा गौरव क्या हो गया है, नष्ट हो गया है। तो आप यहाँ पर दोनों बेगमों के बारे में लिखेंगे जो मैंने आपको एक्सप्लेन करके बताया है कि किस प्रकार जो है सांची का स्तूप जो है वो बच गया। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट्स यहाँ पर स्टार्ट होता है वो आता है मूर्ति कला का, कि जितने भी स्तूप थे उनके जो तोरण द्वार थे उनके ऊपर मूर्तियां अंकित की गई थी। ये देख लीजिए आप, हाथी है, मोर है, शेर है, बहुत से इसके अंदर चक्कर है इसके अंदर। तो लोगों ने जब इन मूर्तियों को देखा तो वो उनको क्या कर देखते थे कि ये तो बहुत क्या है, खूबसूरत और मूल्यवान है, इसलिए वो उन्हें अपने साथ क्या करना चाहते थे, ले जाना चाहते थे। लेकिन जो इतिहासकार थे वो इन मूर्तियों को ध्यान से क्या करते थे, देखते थे, और इन मूर्तियों के अंदर जो चित्र अंकित होते थे उनको जब वो लोग देखते थे तो वो कोई ना कोई कहानी जो है उसकी क्या करते थे, कोरिलेट करते थे कि इतिहास में कोई ना कोई ऐसी कहानी होगी जो इन पत्थरों के ऊपर क्या है, गढ़ी गई है, और वो उनको निकालने का क्या करते थे, प्रयत्न करते थे। और आपने भी कई बार देखा होगा कुछ कथावाचक ऐसे भी होते हैं जो अपने साथ कपड़ों और कागज़ पर बने हुए चित्र लेकर भी क्या करते हैं, घूमते हैं, और वो समय समय पर जब उस कहानी को सुनाते हैं तो उन चित्रों को भी क्या करते हैं, दिखाते हैं। तो यहाँ भी ऐसा ही जो है लोग जो पुरातत्वविद होते थे वो इन चीज़ों का जब अध्ययन करते थे तो वो ये सोचते थे कि वैसे तो ये कथाएँ जो है, ये मूर्तियाँ जो है गढ़ी नहीं गई होगी, इनका कोई ना कोई क्या होगा, आशय होगा। तो पहली बार जब हम इनको देखते हैं मूर्तिकला के अंश में तो फूस की झोपड़ी है, पेड़ वाले ग्रामीण दृश्य है इसमें, परंतु वे कला इतिहासकार जिन्होंने सांची की जो मूर्तिकला का गहराई से अध्ययन किया वो इसे वेस्तांतर जातक से लिया गया, क्योंकि जातकों की संख्या कितनी थी, पाँच सौ उनचास। तो वो ये बताते कि एक ऐसे दानी राजकुमार के बारे में है जिसने अपना सब कुछ किसको सौंप दिया, ब्राह्मण को, और स्वयं अपनी पत्नी और बच्चों के साथ जो है, ये है वो, इसकी कहानी बता रहा है ये कि एक राजकुमार था, उसने अपना सारा कुछ जो है क्या कर दिया, दान दे दिया, और अपनी पत्नी और बच्चों के साथ कहाँ पर चला गया, जंगल में चला गया। जैसा कि इस उदाहरण से स्पष्ट है कि अक्सर इतिहासकार किसी मूर्ति कला की व्याख्या लिखित साक्ष्यों की तुलना के द्वारा करते थे भी कहीं ना कहीं किसी न किसी लिखित जो है कथा से इन जो है मूर्तियों की क्या है संयोगात्मकता जो है लिपटी हुई है कहीं ना कहीं, उसको जानने का भी वो लोग क्या करते थे, प्रयत्न करते थे। उसके बाद नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट्स आता है वो आता है उपासना के जो है प्रतीक। अब उपासना के प्रतीक के रूप में मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे बात की थी कि जो प्रतीकों के रूप में, जैसे कि महात्मा बुद्ध है, ये देखिए ये प्रतीक था उसका धर्म चक्कर परिवर्तन, ये चक्कर आपको दिखाई दे रहा है इसमें, इसको लोग पूजते थे। ये महात्मा बुद्ध के द्वारा सारनाथ के अंदर जो पहला उपदेश दिया गया था उसका जो है प्रतीक के रूप में क्या किया गया है, दर्शाया गया है। उसके बाद में अगर आप यहाँ आकर के देखेंगे इसके अंदर मध्य वाले में, इसमें महात्मा बुद्ध जब महापरिनिर्वाण को प्राप्त कर गए थे तो ये उसका प्रतीक था, यानी कि वो समाधि में लीन हो गए थे, तो इसकी भी लोग पूजा करते थे। थर्ड यहाँ पर आप देखेंगे तो ये वो वट वृक्ष है, ये कौन सा है, वट वृक्ष है, वह पीपल का पेड़ है, जहां पर जो है किसकी प्राप्ति हुई थी, ज्ञान की। यहाँ पर जो है किसकी प्राप्ति हो गई थी, मोक्ष की। और यहाँ पर क्या दिया था, पहला संदेश दिया था। ये सारे जो है प्रतीक है।
किसके प्रतीक हैं? महात्मा बुद्ध के जीवन से जुड़ी हुई कहानियों का हम कह सकते हैं, या महात्मा बुद्ध से जुड़े हुए जो है ऐसे उसके जीवन के महत्वपूर्ण जो है घटनाक्रम है। तो इनको उपासना का क्या माना गया था? प्रतीक माना गया था। वो सारा का सारा आपको यहाँ पर दिखाया गया है। देखिए रिक्त स्थान है, महात्मा बुद्ध के ध्यान की दशा है, मैंने आपको पहले ही बताया था ये। इसके महापरिनिर्वाण का प्रतीक बन गए, चक्कर भी प्रतीक था, इसका इस्तेमाल हुआ। बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिए गए पहले जो है उपदेश का ये प्रतीक था। तो इन मूर्तियों को अक्षरंश नहीं समझा जा सकता। पेड़ का अक्षरश का मतलब कि इसमें अक्षर तो लिखे गए नहीं है। इनको समझने के लिए हमने कथाओं को या फिर उस समय के इतिहास को जानना क्या हो जाता है, जरूरी हो जाता है। यानी कि अगर पेड़ का चित्र बना दिया गया तो इसका मतलब वो केवल मात्र किसका चित्र नहीं है, पेड़ का नहीं है, उसका जो है किसी न किसी दूसरी घटना से कोई ना कोई क्या है, संबंध जरूर है। यानी कि कहीं ना कहीं वो बुद्ध के जीवन की घटना का क्या है, प्रतीक है। और ऐसे प्रतीकों को समझने के लिए इतिहासकार को जो कलाकृतियों का जो निर्माण किया, उन निर्माताओं की जो है परंपराओं को क्या करना पड़ता है, जानना पड़ता है। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो पॉइंट आ जाता है वो आ जाता है लोक परंपराएँ। लोक परंपराओं का मतलब है जो लोगों के अंदर जो परंपराएँ उस समय क्या थी, प्रचलित थी। तो यहाँ हम जो सांची का स्तूप है उसके तोरण द्वार के ऊपर इस महिला का जो है चित्र अंकित किया गया है। ये देखिए आप, दिखाई दे रही है आपको ये महिला। ये जो चित्र है ये अगर हम भारतीय संस्कृति की बात करें तो ये मूर्ति सालभंजिका की है। किसकी है? सालभंजिका। साल भंजिका की जो है ये मूर्ति है। लेकिन अगर आम व्यक्ति अगर इस मूर्ति को देखेगा तो वो देखेगा भी ठीक है, एक महिला जो है वो जो है किसी पेड़ से या किसी जगह से जो है लटकी हुई हमें क्या कर रही है, दिखाई दे रही है, वो इसके अर्थ को नहीं समझ पाते। लेकिन इतिहासकार जो उस समय की जो सांस्कृतिक जो घटनाएँ थी उनके बारे में क्या करते हैं, जानते हैं और वो पता लगाते हैं कि ये इसका जो है क्या उद्देश्य रहा होगा, उसकी क्या करते हैं, व्याख्या करते हैं। ये देखिए आप कि सांची के का जो स्तूप है उसमें किरण मूर्तियां शायद बौद्ध मत से सीधी जुड़ी नहीं है। इसमें कुछ सुंदर मूर्तियां जो है महिलाओं की भी हैं, जो तोरण के द्वार के किनारे एक पेड़ पकड़कर झूलती हुई हमें क्या दे रही है, दिखाई दे रही है। लेकिन बहुत से विद्वान जो है इस मूर्ति के बारे में क्या है, असमंजस में है कि ये ऐसा कैसे है। वो फिर इसके बारे में जो है जानने का क्या करते हैं, प्रयत्न करते हैं। वो देखते हैं कि इस मूर्ति का त्याग और तपस्या से कोई रिश्ता नहीं है। लेकिन अगर वो साहित्यिक परंपराओं का अध्ययन करते हैं तो वे समझ पाए कि संस्कृत भाषा में वर्णित साल भंजिका की क्या है, ये मूर्ति है। और उस उस परंपरा के लोगों का मानना है कि अगर ये स्त्री किसी भी वृक्ष को छू ले तो उससे फल खिल उठते हैं, सॉरी फूल खिल उठते हैं और क्या है उसके ऊपर फल लगने लगते हैं। तो इसे एक शुभ क्या माना गया था, प्रतीक माना गया था और इस कारण स्तूप के अलंकरण में इसका क्या हुआ था, प्रयोग हुआ। तो सालभंजिका की मूर्ति से हमें पता लगता है कि जो लोग बौद्ध धर्म में आए उन्होंने बुद्ध से पूर्व यानी कि महात्मा बुद्ध से पहले और बौद्ध धर्म के इतर दूसरे विश्वास और प्रथाओं और धारणाओं से भी बौद्ध धर्म को क्या किया, समृद्ध किया, दूसरी घटनाओं को भी बौद्ध धर्म में क्या किया, शामिल किया। तो उदाहरण के लिए उन्होंने जानवरों के बहुत से खूबसूरत चित्र उत्कीर्ण किए। इसमें हाथी है, घोड़े हैं, बंदर है, गाय और बैल शामिल है। सांची में जातकों से जितनी भी कथाएँ ली गई हैं उसमें जानवरों की कहानियाँ हैं। और आपको मैं नॉलेज के लिए बता रहा हूँ यहाँ कि प्राचीन काल के अंदर जितनी भी कहानियाँ बनती थी, आपने मोगली की कहानी सुनी होगी। इसके अलावा विष्णु पंचतंत्र लिखा गया था विष्णु शर्मा के द्वारा, उसके अंदर जितनी भी कहानियां हैं वो मोस्टली जो है किसके इर्द गिर्द घूमती है, पशुओं के इर्द गिर्द ही जो है घूमती है। और प्लस वन की क्लास के अंदर आपने जो है दमीना और कलीला, दो गिदड़ों की एक कथा के आधार पर जो है कहानियों का एक संग्रह पढ़ा था इस्लाम साम्राज्य में। तो उस ये प्राचीन काल की बातें हैं जब हाथी, घोड़े, बंदर, गाय, बैल इनको क्या किया जाता था, शामिल किया जाता था। यहाँ पर लोगों को आकर्षित करने के लिए जानवरों का उत्कीर्ण किया जाता था और जानवरों को मनुष्य के गुणों के प्रतीक के रूप में भी क्या करते थे, इस्तेमाल। जैसे कि हाथी का इस्तेमाल किसके रूप में करते हैं, शक्ति और ज्ञान के प्रतीक के में करते हैं। इन प्रतीकों में कमलदल और हाथियों के बीच में एक महिला को भी जो है दर्शाया गया है। ये देखिए, इस चित्र की बात कर रहे हैं, ये महिला बैठी हुई है बीच में, स्त्री है बीच में, और ये दोनों क्या हैं, गज हैं। और ये ये देखिए, ये इसके ऊपर कुछ छिड़क रहे हैं, कुछ क्या कर रहे हैं, छिड़क रहे हैं, कोई इत्र वगैरह जो है इसके ऊपर क्या कर रहे हैं, डाल रहे हैं। तो ये हमें पता लगता है ऐतिहासिक जो तथ्यों से कि ये गज लक्ष्मी है। ये किसकी देवी है, गज लक्ष्मी है, यानी कि सौभाग्य देने वाली जो है क्या है, महिला है। इसके अलावा ये देखिए एक और चित्र आपको यहाँ पर, यहाँ पर सर्प दिखाए गए हैं, झुंड है सर्पों का। तो ये, ये भी माना गया था, एक विद्वान ने ये कहा था कि जो सांची का जो स्तूप है वो वृक्ष और सर्प पूजा का क्या था, केंद्र था। और बहुत से लोग जो ऊपर वाली जो ये जो चित्र आपको दिखाया गया था, इसमें ये भी माना है बहुत से लोगों ने कि ये बीच में बैठी हुई महिला जो है महामाया है, बुद्ध की क्या है, माँ है ये, बुद्ध की क्या है ये, माँ। कौन है, महामाया है। ये अलग-अलग जो है विचारकों ने अपने अपने तथ्य के आधार पर जो है अलग-अलग विचार यहाँ पर क्या किए हैं, प्रस्तुत किए हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल आराम से इसको, ये देखिए हाथी जो है जल छिड़क रहे हैं, उनका अभिषेक कर रहे हैं। यहाँ तक कि कुछ ने तो बुद्ध की माँ माया से जोड़ते हैं और दूसरे इतिहासकार इसे एक लोकप्रिय देवी कौन सी मानते हैं, गजलक्ष्मी। गजलक्ष्मी जो है सौभाग्य लाने वाली देवी है, जिन्हें प्राय हाथियों से क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है। ये अलग-अलग इतिहासकार अपने तिथि के अनुसार हम कह सकते हैं, अपने ज्ञान के अनुसार, अपने विवेक के अनुसार, अपनी कथाओं के अनुसार, अपनी वस्तुओं की समझ के अनुसार जो है इसका क्या करते हैं, वर्णन करते हुए दिखाई देते हैं। ये देखिए, उत्कीर्ण मूर्तियों को देखने वाले उपासक इसे माया और गजलक्ष्मी दोनों से क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो कई स्तंभों पर दिखाए गए सर्पों को देखिए, अभी हमने पीछे देखा था। यह प्रतीक भी ऐसी लोक परंपराओं से प्रतीत होता है कि जिसका ग्रंथों में हमेशा जिक्र नहीं होता। दिलचस्प बात यह कि कथा लिखने वाले आधुनिक इतिहासकार में से एक शुरुआती इतिहासकार था जेम्स फर्गूसन। उसने जो है सांची को वृक्ष और पूजा का केंद्र माना है। कई बार ये प्रश्न आ जाता है कि सांची को वृक्ष और पूजा का केंद्र मानने वाले व्यक्ति का नाम बताइए, तो किसने माना था? जेम्स फर्गूसन ने माना था। वे जो है बौद्ध साहित्य से अनभिज्ञ थे, उनको बौद्ध साहित्य का उस समय तक क्या नहीं था, पता नहीं था, इसलिए उसने ऐसी बात जो है कह दी कि सांची को वृक्ष और सर्प का पूजा केंद्र माना जाता है, जबकि ये तो महात्मा बुद्ध से जुड़ा हुआ एक बहुत महत्वपूर्ण क्या था, स्तूप था। ये बता रहे देखो तब तक ज्यादातर बौद्ध ग्रंथों का क्या नहीं हुआ था, अनुवाद नहीं हुआ था, इसलिए उन्होंने सिर्फ उत्कीर्ण मूर्तियों का अध्ययन करके ये अपने क्या निकाले थे, निष्कर्ष निकाले थे। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि वो केवल और केवल जो है वृक्ष और पूजा का ही क्या था, केंद्र मात्र था। अब हमारे पास जो हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट है वो आ जाता है नई धार्मिक परंपराएं। इसके बारे में हम हमारी आगे की कक्षा में अध्ययन करेंगे। Thank you बेटा।